हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने garden में व्यस्त होंगे। और फ्रेंड्स, मैं भी व्यस्त थी इनको बनाने में। तो ये देखिए, दीपावली के लिए मैंने कितने सुंदर से जो है एक डेकोरेटिव पीस बनाया है और इसको मैं यहाँ पर रखा है मैंने। तो देखो, दीपावली पे ये कितना सुंदर लगेगा जब पूरा यहाँ पर लाइट वाइट लगा दूँगी मैं तो बहुत ही काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और मैंने इसको किस तरीके से बनाया फ्रेंड्स, तो वो मैं आपको बताऊँगी। तो आप भी दीपावली के जो है ये मिट्टी के जो हमारे बर्तन आते हैं तो ये आप ख़रीद के ला सकते हैं। इससे जो है ये इस तरीके से आप बहुत ही सस्ते में एक बहुत सुंदर सा पीस बना सकते हैं। और इससे जो है कुम्हारों का भी फ़ायदा होता है, क्योंकि हम उनके मिट्टी के बर्तन खरीदते हैं तो उनके लिए भी अच्छा होता है और हमारे लिए भी अच्छा होता है। तो सस्ते में हम बना करके ऐसे सुंदर सुंदर से डेकोरेशन के सामान बना करके दीपावली को के पर पर अपने घर को सजा सकते हैं फ्रेंड्स। तो मेरे से मैंने जो ये बनाया तो मैं आपको बताऊंगी मैंने इसको किस तरीके से बनाया। तो देखिए, ये मैं जो है तीन साइज़ के बड़े वाले जो ये हैं इस तरह के कटोरे टाइप हैं, ये मैं लेके आई थी मार्केट से ख़रीद के। तो फ्रेंड्स, ये जो है मुझे बड़े वाला पचास रुपये का और छोटे वाला तीस रुपये का मिल गया था। तो ज़्यादा महंगा तो नहीं है। तो इस तरीके से मैं ये तीन लेके आई थी, ये एक सौ तीस रुपये के तीन हैं। और दिए भी फ्रेंड्स तीस रुपये के पचास दिए हैं और ये जो छोटे वाले दिए हैं ये पाँच रुपये का एक है। तो इस तरीके से मैं इनको लेके आई थी। और आपके पास एमसिल है तो आप एमसिल ला सकते हैं, क्योंकि ये एमसिल से मैंने जो है एमसिल ला करके इसको मिला करके दोनों को एक जगह एमसिल को दो इसके अंदर पाउच निकलते हैं, उनको अच्छे से मिला लीजिए और मिलाने के बाद इनको इस तरीके से हमें चिपका देना है। तो इस तरह से चिपका के आप इसको रख देंगे। तो मैंने तो ये रात के टाइम में किया था फ्रेंड्स, रात को मैंने लगा करके रख दिया था, तो सुबह तक ये बड़े अच्छे से चिपक गए थे। तो इस तरीके से मजबूती से ये लग जाते हैं और फिर ये हटते नहीं हैं। तो जब हम किसी काम को इतनी मेहनत से करते हैं तो उसके लिए जो भी चीज़ें हम यूज करते हैं तो वो हमें अच्छी ही यूज करनी चाहिए। और ये ज़्यादा महंगी नहीं आती, बीस रुपये की एक आ जाती है एमसिल। तो इसमें दो एमसिल आपकी लग जाएंगी। तो देखिए इस तरीके से इसको लगाना है आपको सभी को। तो एक कटोरे के ऊपर तो मैंने जो है इस तरह से बड़े वाली ये जो सराई भी बोलते हैं इनको, तो उनको मैंने इस तरीके से लगा लिया। इससे छोटे साइज़ में मिल जाए तो आप इससे छोटे साइज़ में भी ला सकते हैं। तो मुझे तो फ़िलहाल यही वाली मिली थी तो मैं यही वाली लेके आई थी। और छोटे वाले दिए भी ले आई थी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैं तीन पीस इनके बना करके तैयार करूँगी, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही दिखाया कि इसको मैंने किस तरीके से बनाया है। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा सा लगाने में हमें प्रॉब्लम तो आती है, लेकिन धीरे धीरे करके वो थोड़ा सा सेट भी हो जाता है। तो देखिए इस तरीके से आपको इसको सेट करना है धीरे धीरे आराम से। थोड़ा पेशेंस तो हमें रखना पड़ता है, क्योंकि इतनी जल्दी से ये काम नहीं होता है। और इसको बनाने में भी मुझे कई दिन लग गए, क्योंकि बनाया और जैसे कि एक रात ये बना कर कैसे रख दिया, दूसरी रात को मैंने इसको कलर करके रख दिया, तो दो तीन दिन आराम से लग गए। और कुछ और भी चीज़ें बहुत सारी बना रही हूँ फ्रेंड्स, तो टाइम लगता है उन सब चीज़ों को बनाने में, इसीलिए मैं वीडियो भी बहुत कम डाल पा रही हूँ। तो देखिए, आपके लिए नई नई चीज़ें बना करके तैयार कर रही हूँ और दीपावली पे जो है ताकि घर बहुत ज़्यादा सुंदर सा लगे और हमारा ज़्यादा खर्चा भी ना हो। तो जिस तरीके से हमने अगर पाँच सौ रुपये खर्च किए तो हम पाँच हज़ार का एक बहुत सुंदर सा अपना डेकोरेशन पीस तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से कम खर्च में हमें किस तरीके से बनाना है वही सब चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक एम सिल्क ख़त्म हो गई और दूसरी वाली अब मैं दोबारा से मिक्स कर रही हूँ। तो इस तरीके से दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और दो तो ये लग के तैयार हो गए, तीसरे वाले को और लगा लूँगी मैं। तो ये देखिए तीनों को लगा करके मैंने इस तरीके से फ्रेंड्स तैयार किया है। और आप देखेंगे बीच में ये होते हैं जो चाय के कुल्हड़। तो चाय के कुल्हड़ को मैंने इस तरीके से बीच में एमसिल से लगा करके उसके ऊपर एक के ऊपर सराई और दो के ऊपर मैंने दिए रख दिए हैं, क्योंकि दिए भी मेरे पास पुराने दिए भी थे, कुछ नए दिए भी थे। तो इस तरीके से मैंने इनको लगा करके यहाँ पर रख दिया है और रात रात में ये सूख जाएँगे। मेरे पास चार कुल्हड़ थे फ्रेंड्स, दो छोटे थे, दो बड़े थे। तो जो छोटे वाले कुल्हड़ थे तो उनको दोनों को मैंने एक जगह जोड़ करके इस तरीके से बड़े वाले में लगा दिया था और जो छोट, जो दो उससे बड़े साइज़ के थे दोनों को एक एक करके लगा दिया था। और ये है फ्रेंड्स एशियन का ऑयल पेंट है, ये जो है गोल्डन कलर का है। तो ये मैं 200 ग्राम की एक डिब्बी ले आई थी क्योंकि ये वाला जो हम पीओपी में जो कलर करते हैं उससे ज़्यादा इसके अंदर शाइनिंग आती है, उसमें कम शाइनिंग आती है। तो ये वाला लेके आई थी ऑयल पेंट, ये बहुत ही अच्छा रहता है तो आप इसको कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये ऐसा लगेगा बिल्कुल बहुत ही बढ़िया इसकी शाइनिंग आ जाती है होने के बाद में। तो देखिए काफ़ी खूबसूरत लगता है। अब आप देखते जा रहे हैं जैसे जैसे कलर होता जा रहा है वैसे वैसे देखने में ये कितने सुंदर लगते जा रहे हैं। तो जब हम किसी चीज़ को बनाते हैं तो पहले तो ऐसा लगता है पता नहीं कैसे बनेगी, लेकिन बनने के बाद वो काफ़ी खूबसूरत लगती है। तो देखिए इसमें से एक दो दिए हट गए तो उसके लिए कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो दोबारा से एमसील लगा करके उन दियों को लगा करके रख दूँगी और वो फिर दोबारा से चिपक जाएँगे। तो देखिए मैं कलर कर रही हूँ। अब रात के टाइम में मैं कलर करके इनके ऊपर रख दूँगी ताकि ये सूख जाएँ और सुबह मैं फिर इसमें जो काम करना है वो काम करूँगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप पहले कलर कर लीजिए। कलर में बहुत अच्छी शाइनिंग आ रही है इसमें। तो ये देखिए कितना सुंदर से ये लग रहे हैं रखे हुए। ये बीच में एक और मैंने ये बनाया है, इसकी भी मैं वीडियो आपको अलग से डालूँगी किस तरीके से क्या क्या चीज़ मैंने इसमें यूज किया और किस तरीके से ये भी बनाया, छोटा सा रखा है जो बीच में। ये भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, इसमें भी जो है दिए हैं और किस तरीके से बनाया बताऊँगी। और फ्रेंड्स फिर मैं कुछ लेके आई हूँ, कुछ ले लेस मेरे पास पहले ही रखी थी और कुछ और लेके आई थी और कुछ लाई थी मिरर मेरे पास रखे हुए भी थे और कुछ मैं और लेके आई थी क्योंकि बनाते समय पता नहीं चलता कितनी चीज़ें हमें चाहिए और कितनी नहीं। तो देखिए इस तरीके से लेस को जहाँ पर ये जोड़ है तो जोड़ के ऊपर मैं इस तरीके से लेस को लगा दूँगी बीच में। यहाँ ये दो कुल्हड़ जहाँ पर मैंने जोड़े थे तो वहाँ पर मैंने इसको बीच में लेस को लगा दिया ताकि वो दिखाई ना दे जोड़ और सुंदर लगे देखने में। तो देखिए इस तरीके से एक आप कोई ट्यूब ले लेंगे जिससे अच्छे तरीके से चिपक जाए। तो ये ट्यूब लेके आई थी मैं।
तो ये देखिए इस तरीके से आप जो है फिक्स कर, वैसे ये जो है आपके पास अगर ये ट्यूब भी नहीं है तो ग्लूगन की जो गन आती है हमारे पास, उससे भी हम अच्छे से चिपका सकते हैं। उससे भी बहुत आराम से चिपक जाता है, क्योंकि ये ट्यूब तो मेरी बीच में ही ख़त्म हो गई थी तो फिर उसके बाद मैंने उसी से ही काम किया था। तो देखिए इस तरीके से आपको इसमें सभी मिरर लगाने हैं लंबे वाले। तो लंबे वाले मिरर जब हम लगाते हैं तो क्या करते हैं, ऊपर के कोने पे और नीचे के कोने पे लगा लीजिए, क्योंकि बीच में थोड़ा स्पेस रहता है, खाली रहता है, तो वहाँ पर हमारे लगाने से चिपकेगा नहीं, और ऊपर नीचे के हिस्से पे हम लगाएँगे तो बड़े अच्छे से चिपक जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको इन पे सभी पर मिरर लगाने हैं। देखिए एक में बिल्कुल लग के तैयार हो गए हैं। एक सराई के अंदर देखिए इस तरीके से एक में लग के तैयार हो गए हैं, ये देखिए। तो इसी तरीके से आपको सभी के अंदर लगाना है। तो देखिए कितने सुंदर तरीके से लगे हैं, और बीच में भी एक गोल वाला मिरर मैंने लगा दिया है, और नीचे भी देखिए कुछ मिरर मैंने लगा दिए हैं जो कुल्हड़ था उसके ऊपर। तो कितना ये सुंदर लगा बनने के बाद। तो अब और नीचे की साइड में फ्रेंड्स ये देखिए किनारे पर मैंने ये वाली लेस लगा दी है। तो देखिए तो इस तरीके से आपको लेस लगानी है। अब दूसरे वाले की बारी आई तो दूसरे वाले पर भी मैं इस तरीके से मिरर लगा दूँगी, और इसके इस किनारे के ऊपर भी मैंने लेस लगा दी है। तो इस तरीके से हम इन सभी को तैयार कर लेंगे। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है बनने के बाद, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं हुई फ्रेंड्स, क्योंकि थोड़ी मेहनत तो लगती है जब हम किसी काम को करते हैं। तो देखिए तीनों के तीनों मैंने तैयार कर लिए और कितने खूबसूरत लग रहे हैं। अब इनको मैं किस तरीके से रखूँगी वो भी मुझे देखना है। तो फ़िलहाल तो ये खाली डब्बे पड़े हुए थे मेरे पास, तो मैं देख रही हूँ डब्बे पे रख के कि यहाँ पर रखे हुए अच्छे लगेंगे कि नहीं। तो ये देखिए कितने खूबसूरत लगे हैं ये फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं और काफ़ी खूबसूरत लगेंगे दीपावली पर। अब देखिए ये मेरे पास पाइप के टुकड़े पड़े थे, तो मैंने इन टुकड़ों को तीन साइज़ में ले लिया है। देखिए इस तरीके से ये पुराने पाइप पड़े हुए थे, तो इन्हीं से मैं स्टैंड बना लूँगी और मैं इनके ऊपर रख के भी देखूँगी कि किस कैसे लगेंगे ये रखने के बाद। तो ये देखिए इस तरीके से ये लगेंगे। जब ये मैंने इस तरह से पहले इनको रख के देख लिया था तैयार करने से पहले, तो साइज़ ये वाला इस तरीके से सही है। तो इस तरीके से तीन साइज़ में मैंने इसको कट कर लिया है। ये दो टुकड़े थे, दो टुकड़ों के मैंने तीन टुकड़े बना लिए थे। तो फ्रेंड्स अब मैं क्या सोच रही हूँ, मैं सोच रही हूँ सीमेंट से नीचे की साइड में जिससे ये गिरे ना, तो एक इनके लिए जो है नीचे सीमेंट से स्टैंड तैयार कर लूँगी ताकि जो है मजबूती रहे और जो इतनी मेहनत से मैंने बनाया है ये मेरा ख़राब ना हो। तो इसमें मैंने जो है दो दो हिस्से इसमें मैंने रेत मिलाया है और दो हिस्से डस्ट और दो हिस्से सीमेंट मिल, एक हिस्सा सीमेंट मिलाया है। तो इस तर, इस तरीके से देखिए मैंने पाइप को इसके पाइप के अंदर भी मैंने थोड़ा सा मसाला भर दिया है इस तरीके से, और इन तीनों को मैं इस तरीके से यहाँ पर फिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, क्योंकि इनके ऊपर फिर उनको सेट करूँगी तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएंगे। इसको सूखने में फ्रेंड्स कई दिन लगेंगे।
तो इस तरीके से मैं इसको तैयार कर रही हूँ। और मैंने बाहर की तरफ़ भी इसके सीमेंट लगा दिया है ताकि ये पेंट करेंगे तो बड़ा सुंदर सा लुक आएगा और इसमें पाइप हमारे पता नहीं चलेंगे कि ये पाइप हैं क्या, इसको मैंने किस तरीके से लगाया है। तो इस तरीके से बाहर की तरफ़ भी मैंने थोड़ा थोड़ा सीमेंट इसके ऊपर डाल दिया है और सूखने के बाद इसके ऊपर जब कलर करूँगी तो बहुत ही सुंदर सा इसका लुक आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से करके इसे हमें छोड़ देना है। तो काफ़ी मैंने मज़बूत बनाया है ये। और इसके ऊपर से फ्रेंड्स मैंने जो हमारी पत्थर की गिट्टियाँ होती हैं तो उनको मैं इसके ऊपर से डाल दूँगी सभी के। तो ये जो है इस तरीके से सुंदर सा इसका एक लुक आ जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स ये बात याद रखनी है, इसको सुखाना कई दिन है, ऐसे नहीं इतनी जल्दी से हमें ये नहीं हटाना है। तो देखिए अभी ये पूरी तरीके से सूखा नहीं है तो अभी मैं इसको नहीं छेड़ूंगी। जब ये सूख जाएगा जब ही मैं इसको हटाऊँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स मैं कहीं बाहर गई थी तो पीछे से गाड़ी आ गई, यहाँ पर गाड़ी खड़ी होती है तो बच्चों ने इसको कट्टे को जो खींचा, खींचने की वजह से वो इतना सूखा नहीं था तो उसका नीचे का स्टैंड वो टूट गया था। तो मैंने अब इसके लिए दूसरा काम किया है फ्रेंड्स। तो ये देखिए आप देख सकते हैं स्टील की परात थी मेरे पास और मैंने पाइप के ऊपर कलर करके इनको सुखा लिया था और स्टील की प्लेट जब हमारी परात थी उसके अंदर मैंने इनको तीनों को इस तरीके से सेट करके इसके अंदर पत्थर की रोड़ी भर दी है। और पाइप के अंदर तो पहले से ही मसाला था तो वो तो गिरेंगे नहीं, मजबूती से हैं, तो उसके ऊपर से मैंने इनको इस तरीके से रखा। और ये देखिए कितना सुंदर इसका लुक आ गया है। तो मैंने इसको दूसरे तरीके से अपना तैयार कर लिया है क्योंकि इतना समय नहीं था कि दोबारा से मैं स्टैंड बनाऊं। तो ये देखिए कितना सुंदर सा ये मेरा बनके तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी मैं दीपावली के लिए और बहुत सारे सामान बनाऊंगी, तो इसके बाद अगली वीडियो जब आपके लिए आएगी तो वो इससे भी ज़्यादा खूबसूरत डेकोरेशन के साथ आएगी। तो फ्रेंड्स कैसी तो फिर मिलती हूँ आपसे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से आप सुंदर सुंदर सी चीज़ें बना करके अपने दीपावली के लिए रख सकते हैं। तो ये थोड़ी सी मेहनत से काफ़ी खूबसूरत सा एक पीस मेरा बन के तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरीके के पीस बनाइए और अपनी दीपावली को अच्छे तरीके से मनाइए। तो फिर मिलूँगी फ्रेंड्स आपसे किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए डीआईवाई के साथ। Okay bye.